Hello everyone, welcome to Fly Group of Education. Subscribe to our channel and don't forget to press the bell icon for our latest updates. Friends, आज के इस वीडियो में हम जून मंथ के सेकंड वीक के Current Affairs के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। हमने इसमें सभी सिलेक्टेड क्वेश्चंस को लिया है जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं हमारे लास्ट वीक की क्विज की। तो हमने पहला क्वेश्चन हमारा पूछा था, बीसीसीआई ने किस महिला खिलाड़ी को अर्जुन पुरस्कार के लिए नॉमिनेट किया है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा सी, दीप्ति शर्मा। और हमारा सेकंड क्वेश्चन था, वित्त वर्ष 2019-20 में भारत में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश यानी फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट कितने फीसदी से बढ़कर 49.97 बिलियन डॉलर तक पहुंच गया है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 13%। अब बात करते हैं हमारे इस वीक के क्वेश्चन की। तो हमारा आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में एनवायरमेंट परफॉर्मेंस इंडेक्स 2020 जारी किया गया है, यह इस रिपोर्ट का कौन सा संस्करण है? तो यह इस रिपोर्ट का बारहवां संस्करण है। आपको बता दें कि भारत ने हाल ही में जारी पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक के बारहवें संस्करण में एक सौ अड़सठवीं रैंक हासिल की है। इस सूचकांक में भारत का स्कोर 27.6 रहा, जो दक्षिण एशियाई देशों में अफगानिस्तान, जिसका स्कोर 25.5 और रैंक 178 है, के बाद सबसे खराब प्रदर्शन है। साथ ही आपको बता दें कि इस सूचकांक में 27.6 के स्कोर के साथ घाना भी एक सौ अड़सठवें पायदान पर है। इस सूचकांक में डेनमार्क 82.5 पॉइंट के साथ पहले स्थान पर है, लग्जमबर्ग 82.3 पॉइंट के साथ दूसरे स्थान पर है, जबकि स्विट्जरलैंड 81.5 पॉइंट के साथ तीसरे स्थान पर है। 2020 की इस रिपोर्ट में 180 देशों के पर्यावरण प्रदर्शन को मापा गया है और आपको बता दें कि यह रिपोर्ट द्विवार्षिक आधार पर येल यूनिवर्सिटी के द्वारा जारी की गई है। निम्न में से कौन रिचर्ड डॉकिंस पुरस्कार पाने वाले पहले भारतीय बन गए हैं? तो यह पुरस्कार प्राप्त किया जावेद अख्तर ने। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। जावेद अख्तर को यह पुरस्कार उनके स्वतंत्र विचारों, धार्मिक रूढ़ियों की जांच करने और मानव प्रगति एवं मानवतावादी मूल्यों को आगे बढ़ाने के लिए दिया गया है। यह पुरस्कार विज्ञान, स्कॉलरशिप, शिक्षा या मनोरंजन के क्षेत्र में कार्य करने वाले ऐसे व्यक्तियों को दिया जाता है जो सार्वजनिक रूप से धर्मनिरपेक्षता और तर्कवाद के मूल्यों की घोषणा करता है और आवश्यकता पड़ने पर वैज्ञानिक तर्कों को बढ़ावा देता है। किस राज्य में पुलिसकर्मियों के मानसिक स्वास्थ्य की जांच के लिए स्पंदन कैंपेन शुरू किया गया है? तो यह कैंपेन शुरू किया है छत्तीसगढ़ की सरकार ने। इस अभियान के तहत पुलिसकर्मियों के लिए संवादात्मक कार्यक्रम, काउंसलिंग, संगीत और योग चिकित्सा की व्यवस्था की जाएगी। यह कदम राज्य के द्वारा पुलिसकर्मियों की आत्महत्या के 50 से अधिक मामलों की सूचना देने और पिछले दो वर्षों में अपने सहयोगियों पर हमला करने की कई घटनाओं को देखते हुए उठाया गया है। महाराष्ट्र के एक स्टार्टअप ने कोविड 19 के रोगियों का इलाज करने वाले अस्पतालों की जरूरतों को पूरा करने के लिए अपनी तरह का पहला इंटरनेट नियंत्रित रोबोट बनाया है। इस रोबोट का नाम क्या है? तो इस रोबोट का नाम है कोरोबॉट। और आपको बता दें कि महाराष्ट्र के एक स्टार्टअप पीएनटी सॉल्यूशंस ने कोविड 19 के रोगियों की इलाज करने वाले अस्पतालों की जरूरतों को पूरा करने के लिए एक इंटरनेट नियंत्रित रोबोट बनाया है। यह रोबोट रोगियों को भोजन, पानी और दवाएं देने के साथ ही एक कैमरे और स्पीकर की मदद से रोगियों से बातचीत भी कर सकता है। पीएनटी सॉल्यूशंस ने इंटरनेट ऑफ थिंग्स तकनीक का उपयोग कर इसे दुनिया के किसी भी स्थान से संचालित करने के लिए एक विशेष ऐप की तरह इसे बनाया है। इमेज में आप देख रहे हैं ये जो है ये कोरोबोट है और इसे बनाया है प्रतीक तिरोड़कर ने।
हाल ही में केंद्र सरकार ने जया जेटली की अध्यक्षता में एक टास्क फोर्स का गठन किया है। यह निम्न में से किससे संबंधित है? तो यह टास्क फोर्स महिलाओं की शादी संबंधी उम्र से संबंधित है। आपको बता दें कि यह समिति गर्भधारण और शिशु के स्वास्थ्य पर पड़ने वाले प्रभावों की जांच के साथ शिशु मृत्यु दर, मातृ मृत्यु दर, कुल प्रजनन दर, जन्म के समय लिंगानुपात और बाल लिंगानुपात पर शादी के उम्र के प्रभाव का आकलन तैयार करेगी। महिलाओं के लिए शादी की उम्र बढ़ाने के पीछे स्वस्थ तर्क यह है कि कम उम्र में गर्भधारण से जटिलताएं होती हैं, जिससे शिशु और मातृ मृत्यु दर बढ़ जाती है। निम्न में से किसे उत्तराखंड की नई ग्रीष्मकालीन राजधानी बनाया गया है? तो यह बनाया गया है भराड़ीसैंण को, जिसे गैरसैंण के नाम से भी जाना जाता है। आपको बता दें कि 4 मार्च 2020 को मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने इसे ग्रीष्मकालीन राजधानी बनाने की घोषणा की थी। भराड़ीसैंण, जिसे गैरसैंण भी कहा जाता है, उत्तराखंड के पहाड़ी जिले चमोली में पड़ता है। ऐसे में उम्मीद की जा रही है कि अब पर्वतीय क्षेत्रों का विकास तेजी से हो सकेगा। उत्तराखंड को वर्ष 2000 में उत्तर प्रदेश से अलग कर एक राज्य के रूप में गठित किया गया था। चालू वित्त वर्ष 2020-21 के दौरान महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना यानी मनरेगा के तहत अब तक का सर्वाधिक वित्त आवंटन किया गया है। यह कितना है? तो यह वित्त है एक लाख एक हजार पांच सौ करोड़ रुपए। आपको बता दें कि इस कार्यक्रम के तहत इकतीस हजार चार सौ तिरानवे करोड़ रुपए की राशि पहले ही जारी की जा चुकी है, जो वर्तमान वित्तीय वर्ष के बजट अनुमान के 50% से अधिक है। इस कार्यक्रम के जरिए अब तक साठ दशमलव अस्सी करोड़ श्रम दिवसों का सृजन किया गया है और छह दशमलव छह नौ करोड़ व्यक्तियों को कार्य प्रदान किया गया है। किस राज्य ने हाल ही में एक online waste management platform launch किया है? तो यह लॉन्च किया है आंध्र प्रदेश की सरकार ने। इस प्लेटफॉर्म की जिम्मेदारी आंध्र प्रदेश पर्यावरण प्रबंधन निगम APEMC को सौंपी गई है। आपको बता दें कि APEMC online platform के माध्यम से उद्योगों से किए जाने वाले कचरे के संग्रह को सुव्यवस्थित करेगा, कचरे को श्रेणियों के अनुसार खतरनाक या गैर खतरनाक या ई कचरे के रूप में सुव्यवस्थित करेगा और विभिन्न अपशिष्ट निपटान केंद्रों पर वैज्ञानिक रूप से इसका निपटान करेगा। राज्य के मुख्यमंत्री के अनुसार यह औद्योगिक कचरे के सुरक्षित और वैज्ञानिक निपटान को सुनिश्चित करने के लिए भारत का पहला ऑनलाइन वेस्ट मैनेजमेंट या ऑनलाइन वेस्ट एक्सचेंज प्लेटफॉर्म है। हाल ही में जारी QS world university ranking में कौन सा संस्थान भारत में शीर्ष पर है? तो भारत में शीर्ष पर है IIT Bombay. B option correct answer हो जाएगा। आपको बता दें कि इस रैंकिंग सूची में वैश्विक स्तर पर पहले चार स्थानों में संयुक्त राज्य अमेरिका के संस्थान काबिज हैं। इसमें पहले स्थान पर Massachusetts Institute of Technology MIT, दूसरे स्थान पर स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी, तीसरे स्थान पर हार्वर्ड यूनिवर्सिटी और चौथे स्थान पर कैलिफोर्निया इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी काबिज हैं। आपको बता दें कि इस रैंकिंग में भारत के कुल 21 उच्च शैक्षणिक संस्थान टॉप 1000 में जगह बनाने में कामयाब रहे हैं, जबकि पिछले वर्ष यह संख्या 24 थी। इमेज में आप देख रहे हैं कि इसमें आईआईटी बॉम्बे पहले स्थान पर है, जो हम इंडियन रैंक की बात करें, और वर्ल्ड रैंकिंग में आईआईटी बॉम्बे का स्थान एक सौ बहत्तर है। इसी प्रकार आईआईएससी बेंगलुरु इंडिया में सेकंड स्थान पर है, जबकि वर्ल्ड रैंक में 185 स्थान पर है, और आईआईटी दिल्ली इंडिया में थर्ड रैंक पर है, जो कि वर्ल्ड रैंक में 193 पर आता है।
निम्न में से किसे वर्ल्ड फूड प्राइज 2020 के लिए चुना गया है? तो यह चुना गया है डॉक्टर रतनलाल को। बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। आपको बता दें कि डॉक्टर रतनलाल 2007 में जलवायु परिवर्तन पर अंतर सरकारी पैनल आईपीसीसी में अपने योगदान के लिए नोबेल शांति पुरस्कार प्रमाण पत्र प्राप्तकर्ताओं में शामिल थे। इनके द्वारा तैयार मृदा स्वास्थ्य संरक्षण और कार्बन के पुनर्गठन की रणनीति को संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलनों में तीन बार अपनाया जा चुका है। विश्व बाल श्रम निषेध दिवस कब मनाया जाता है? तो यह दिवस मनाया जाता है 12 जून को। और आपको बता दें कि इस वर्ष इस दिवस की थीम है protect children from child labour now more than ever. यह थीम विशेष रूप से कोविड 19 से जूझती दुनिया में कम उम्र के बच्चों की रक्षा के लिए तत्काल आवश्यकता पर केंद्रित है। आईएलओ यानी इंटरनेशनल लेवल ऑर्गेनाइजेशन ने 2002 में बाल श्रम को रोकने और जागरूकता बढ़ाने के लिए इस दिवस को मनाने की शुरुआत की थी। हाल ही में जारी एनआईआरएफ इंडिया रैंकिंग 2020 में कौन सा संस्थान ओवरऑल कैटेगरी में पहले स्थान पर है? तो इसमें ओवरऑल कैटेगरी में पहले स्थान पर है आईआईटी मद्रास। और आपको बता दें कि इस रैंकिंग फ्रेमवर्क के मापदंडों में निम्न पांच कैटेगरी पर संस्थानों का मूल्यांकन किया जाता है, जिसमें पहला है teaching learning and resources, second है research and professional practice, third है रिजल्ट ऑफ ग्रेजुएशन, फोर्थ है आउटरीच एंड इंक्लूसिविटी और फिफ्थ है परसेप्शन। इमेज में आप देख रहे हैं इसमें टॉप टेन रैंकिंग दिखाई गई है। आप अपनी सुविधा के अनुसार इस रैंकिंग को याद कर सकते हैं। किस राज्य की सरकार ने वरिष्ठ नागरिकों के लिए पंचवटी योजना लॉन्च की है? तो यह योजना लॉन्च की है हिमाचल प्रदेश की सरकार ने। और आपको बता दें कि यह योजना वरिष्ठ नागरिकों की स्वास्थ्य आवश्यकताओं को ध्यान में रखते हुए प्रारंभ की गई है, जिसमें पार्कों और उद्यानों का विकास मनरेगा और स्वच्छ भारत मिशन के तहत किया जाएगा। इन पार्कों में आयुर्वेदिक और औषधि पौधे लगाए जाएंगे, साथ ही बुजुर्गों के मनोरंजन के लिए उपकरण, पैदल रास्ते और अन्य बुनियादी सुविधाएं उपलब्ध कराई जाएंगी। हाल ही में केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर एवं लद्दाख के लिए केंद्रीय प्रशासनिक न्यायाधिकरण सीएटी की एक खंडपीठ स्थापित की गई है। यह सीएटी की कौन सी खंडपीठ है? तो यह सीएटी की अठारहवीं खंडपीठ है। केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने बताया कि अब जम्मू कश्मीर एवं लद्दाख में department of personnel and training की सभी तीन महत्वपूर्ण एजेंसियां central administrative tribunal CAT, central information commission CIC एवं सेंट्रल विजिलेंस कमीशन सीवीसी सक्रिय हैं। फ्रेंड्स, आपको यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज बता दें कि रजनीश ओसवाल जी जो है वो भारतीय संविधान के तहत जम्मू कश्मीर उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में शपथ लेने वाले पहले व्यक्ति बन गए हैं और इन्हें जम्मू कश्मीर हाईकोर्ट की मुख्य न्यायाधीश गीता मित्तल ने शपथ दिलाई है। और आपको बता दें कि इससे पहले सभी पूर्व न्यायाधीशों ने जम्मू कश्मीर राज्य के संविधान के तहत शपथ ली थी। हाल ही में एफएसएसएआई ने वर्ष 2019-20 के लिए फूड सेफ्टी इंडेक्स जारी किया है। निम्न में से कौन सा राज्य इस इंडेक्स में लीडिंग राज्य में शामिल है? तो इसमें लीडिंग राज्य में शामिल है गुजरात। और आपको बता दें कि food safety and standard authority of India द्वारा जारी फूड सेफ्टी इंडेक्स 2019-20 में गुजरात गोवा राज्य के साथ लीडिंग स्टेट में शामिल है।
इस इंडेक्स में एवरेज स्टेट्स की सूची में तमिलनाडु, महाराष्ट्र, केरल, उत्तर प्रदेश और पंजाब जैसे राज्य शामिल हैं। वहीं इस तरह कमजोर राज्यों की श्रेणी में हरियाणा, आंध्र प्रदेश, उत्तराखंड, पश्चिम बंगाल और बिहार जैसे राज्य शामिल हैं। यह सूचकांक पांच मापदंडों पर आधारित है, जिसमें पहला है मानव संसाधन और संस्थागत डेटा, दूसरा है अनुमति, तीसरा है खाद्य परीक्षण सुविधा, चौथा है प्रशिक्षण एवं क्षमता निर्माण एवं पांचवा है उपभोक्ता सशक्तिकरण। हाल ही में किसे पूर्वी नौसेना कमान के नए चीफ ऑफ स्टाफ के रूप में नियुक्त किया गया है? तो यह नियुक्त किया गया है विश्वजीत दास गुप्त को। आपको बता दें कि वर्ष 2015 में ऑपरेशन राहत के तहत हिंसाग्रस्त यमन से निकासी अभियानों का समन्वय करने के लिए उन्हें युद्ध सेवा पदक से सम्मानित किया जा चुका है। हाल ही में प्रसिद्ध उर्दू कवि गुलजार दहलवी का निधन हो गया है। उन्होंने भारत सरकार द्वारा प्रकाशित कौन सी पहली उर्दू विज्ञान पत्रिका का संपादन किया था? तो इन्होंने साइंस की दुनिया नामक पत्रिका का संपादन किया था, जो कि एक उर्दू विज्ञान पत्रिका है। विश्व महासागर दिवस यानी वर्ल्ड ओशियंस डे कब मनाया जाता है? तो यह दिवस मनाया जाता है 8 जून को। और इस वर्ष इस दिवस की थीम है innovation for a sustainable oceans, यानी एक सतत महासागर के लिए नवाचार, एवं इसके कैंपेन की थीम है our oceans our future. हाल ही में किसने E Y world entrepreneur of the year 2020 का खिताब जीता है? तो यह खिताब जीता है किरण मजुमदार शॉ ने। बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। हाल ही में चर्चा में रहा मरियाना ट्रेंच किस महासागर में स्थित है? तो यह ट्रेंच स्थित है प्रशांत महासागर में। और आपको बता दें कि चीन की हॉइडू वन नामक मानव रहित पनडुब्बी ने दुनिया के सबसे गहरे क्षेत्र मरियाना ट्रेंच में 10,907 मीटर की गहराई तक जाकर विश्व रिकॉर्ड कायम किया है। मारियाना ट्रेंच प्रशांत महासागर के पश्चिमी क्षेत्र का हिस्सा है, जो फिलीपींस के पूर्व में स्थित है, जैसा कि आप इमेज में देख पा रहे हैं। इसकी गहराई लगभग 2550 किलोमीटर से अधिक है और इसकी चौड़ाई लगभग 69 किलोमीटर है। हाल ही में किस देश ने स्वयं को कोरोना वायरस फ्री घोषित किया है? तो यह घोषित किया है न्यूजीलैंड ने। रिसेंटली न्यूजीलैंड ऐसा देश है जिसने स्वयं को कोरोना वायरस फ्री घोषित किया है। किस राज्य की कैबिनेट ने हाल ही में लक्ष्मीकांत महापात्र द्वारा रचित वंदे उत्कल जननी गान को राज्य गीत के रूप में मंजूरी दी है? तो यह मंजूरी दी है उड़ीसा की कैबिनेट ने। और आपको बता दें कि लक्ष्मीकांत महापात्र उड़ीसा के प्रसिद्ध कवि थे। वे कवि होने के साथ ही स्वतंत्रता संग्राम सेनानी भी थे। इनका साहित्य हर आयु वर्ग के लोगों के मन को झकझोर देता था, इसलिए राज्य की जनता ने उन्हें कांत कवि की उपाधि देकर सम्मानित किया था। और फ्रेंड्स, साथ ही आपको बता दें कि हाल ही में सावित्री राठौर को उड़ीसा हाईकोर्ट की मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया है और इस पद पर नियुक्त होने वाली वह तीसरी महिला बन गई है। हाल ही में कौन सा रेलवे स्टेशन भारत का सबसे लंबा रेलवे स्टेशन प्लेटफॉर्म बनने जा रहा है? तो यह बनने जा रहा है हुबली रेलवे स्टेशन कर्नाटक का। और आपको बता दें कि इसके साथ ही हुबली रेलवे स्टेशन प्लेटफॉर्म की लंबाई बढ़कर 1400 मीटर और चौड़ाई 10 मीटर हो जाएगी। और इसके साथ ही हुबली रेलवे स्टेशन का प्लेटफॉर्म इंडिया का सबसे लंबा प्लेटफॉर्म बन जाएगा। आपको बता दें कि वर्तमान में गोरखपुर रेलवे स्टेशन का प्लेटफॉर्म सबसे लंबा है, जिसकी लंबाई तेरह मीटर है।
हाल ही में किस राज्य ने अपने पर्यावरण मंत्रालय का नाम बदल दिया है? तो यह नाम बदल दिया है महाराष्ट्र की सरकार ने। और महाराष्ट्र की सरकार ने अपने पर्यावरण मंत्रालय का नाम परिवर्तित कर पर्यावरण एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय कर दिया है। साथ ही आपको बता दें कि हाल ही में महाराष्ट्र की लूनार झील में पानी का रंग बदलकर गुलाबी हो गया है। दरअसल पर्यावरणीय गतिविधि, लवणता एवं शैवाल की वजह से ऐसा होने की संभावना जताई जा रही है। इमेज में आप देख पा रहे हैं कि ये वहां की लूनार झील है जिसका रंग गुलाबी हो गया है। हाल ही में हाई ग्रोथ ओवरहेड इक्विपमेंट क्षेत्र में पहली बार डबल स्टैक कंटेनर ट्रेन सफलतापूर्वक चलाकर किस देश ने इतिहास रचा है? तो यह इतिहास रचा है हमारे देश भारत ने। डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। आपको बता दें कि डबल स्टैक कंटेनर ट्रेन क्या होती है, तो जिस तरीके से डबल डेकर बसेस होती हैं, सेम उसी प्रकार से डबल डेकर ट्रेन यानी मालगाड़ियों पर यह एक्सपेरिमेंट किया गया है। फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं कि इंडिया में डबल डेकर ट्रेन तो चलाई जा रही है, इसके अलावा इंडिया में ऐसा पहली बार हुआ है जब डबल डेकर मालगाड़ी को चलाया गया है। इसमें एक कंटेनर के ऊपर दूसरे कंटेनर को रखकर यह मालगाड़ी चलाई गई है और ऐसा कर भारत ने इतिहास रच दिया है। आपको बता दें कि इस ट्रेन को गुजरात के पालनपुर रेलवे स्टेशन से बोटाद रेलवे स्टेशन के बीच सफलतापूर्वक चलाया गया है और यह रेलवे स्टेशन पश्चिम रेलवे के अंतर्गत आता है, जिसका मुख्यालय मुंबई में है। और साथ ही आपको बता दें कि वर्तमान में रेलवे मंत्री पीयूष गोयल जी हैं। हाल ही में तमिलनाडु सरकार ने कोयम्बटूर शहर का नाम बदलकर क्या रखा है? तो कोयम्बटूर शहर का नाम अब कर दिया गया है Coimbatore. C option correct answer हो जाएगा। फ्रेंड्स, आपको बता दें कि तमिलनाडु सरकार के अनुसार अंग्रेजी संस्करण वास्तविक तमिल नाम को प्रतिबिंबित नहीं करते थे, इसी वजह से तमिलनाडु के 1018 स्थानों के नाम में परिवर्तन कर दिया गया है। सो फ्रेंड्स, ये एक बहुत ही बड़ा नंबर है, 1018 स्थानों के नाम में परिवर्तन किया गया है। तो इन सभी नामों को याद रखना बहुत ही टिपिकल हो जाएगा। यदि आप फिर भी किसी नाम को याद करना चाहते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट नाम को याद करना चाहते हैं, तो आप गूगल पर इस इंफॉर्मेशन को चेक कर सकते हैं। आपको तमिलनाडु गवर्नमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट पर इसकी सारी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। सो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन। अब बात करते हैं क्विज ऑफ दिस वीक की। तो हमारा आज का क्वेश्चन है, दी गोल्डन हैट्रिक पुस्तक के लेखक कौन है? Option A Salman Rushdie, option B Balbir Singh senior, option C Chetan Bhagat या ऑप्शन डी वजाहत एस खान। और आज का हमारा दूसरा क्वेश्चन है, United Nations military gender advocate of the year award 2019 के लिए किसे चुना गया है? तो ऑप्शन ए है major Suman Gawani, option B Shobha Dutt, option C Balbir Singh या ऑप्शन डी करमवीर सिंह। फ्रेंड्स, आपको हमारे इन क्वेश्चन के जवाब हमें comment box में कमेंट कर बताने हैं। हम इनके आंसर का डिस्कशन हमारे नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। यदि आपको इन क्वेश्चन से रिलेटेड कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन भी पता है तो वो भी आप हमें comment box में कमेंट कर बता सकते हैं। फ्रेंड्स, उम्मीद है कि आपको हमारा आज का वीडियो काफी पसंद आया होगा और आपके लिए काफी हेल्पफुल भी साबित होगा। आप हमारे इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर दें ताकि वे भी इस वीडियो का लाभ ले सकें। आपको हमारे इस वीडियो की पीडीएफ की लिंक हमारे इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। आप वहां से जाकर हमारे इस वीडियो की पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं या फिर आप हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर भी हमारे इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। और आपको हमारे प्रीवियस सभी वीडियोस की पीडीएफ भी हमारे Telegram ग्रुप पर मिल जाएगी, तो आप हमारे Telegram ग्रुप को ज्वाइन कर लें और वहां से आप हमारे सभी वीडियोस की पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं।
सो गाइस, I hope कि आपको हमारे वीडियो काफी पसंद आया होगा और आपके लिए काफी हेल्पफुल भी साबित होगा। सो जल्दी से हमारे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे कि आपको हमारे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। Thank's for watching the video.